श्री गुरुभ्यो नमः। संस्कृत कक्षायां भवतां भवतीनां च पुनरेकवारं स्वागतम्। अद्य वयं भास्वती इति पुस्तकस्य तृतीयं पाठं पठामः। भास्वती प्रथमभागस्य तृतीयः पाठः विद्यते सूक्तिसुधा। अस्मिन् पाठे हितोपदेशग्रन्थात् पुनश्च चाणक्यनीति पुस्तकात् श्लोकाः सङ्गृहीताः सन्ति। तेषाम् अत्र वयम् अध्ययनं कुर्मः। तर्हि प्रथमः श्लोकः विद्यते, यस्मिन् देशे न सम्मानो न वृत्तिर्न च बान्धवाः न च विद्यागमः कश्चिद् वासं तत्र न कारयेत्। इसका अन्वय इस प्रकार से है। यस्मिन् देशे सम्मानो न, वृत्तिर्न, न च बान्धवाः, न च कश्चित् विद्यागमः, तत्र वासं न कारयेत्। अर्थात यस्मिन् देशे सम्मानः न भवति, जिस देश में हमें कहाँ वास करना चाहिए, कहाँ रहना चाहिए और कहाँ नहीं रहना चाहिए, ये इस श्लोक में बताया गया है। इस पद्य के माध्यम से यह कह रहे हैं कि हमें किस क्षेत्र में निवास करना चाहिए। तो सबसे पहले कहते हैं यस्मिन् देशे न सम्मान है, जहाँ सम्मान नहीं होता है, जिस देश में, देश पद का अर्थ यहाँ पर क्षेत्र कह सकते हैं, जिस स्थान पर सम्मान नहीं होता है, पहला। दूसरा, न वृत्ति, ना तो वहाँ पर कोई वृत्ति है, अर्थात आय का साधन नहीं है। वृत्ति का तात्पर्य यहाँ पे किसी व्यवसाय से है, किसी पेशे से, तो जहाँ पर आय का कोई साधन ना हो, न वृत्ति, न च बांधवाः, और ना ही अपने बंधु बांधव लोग हों, ना अपने सुहृद सखा मित्र पारिवारिक जन जहाँ पर ना हों।
न च विद्या गमः कश्चित्, और ना ही कोई विद्या के आगमन का साधन हो, अर्थात हम निरर्थक रह रहे हों। अगर इसमें से कोई चीज़ नहीं है, अर्थात हम वहाँ निरर्थक रह रहे हैं। तो पहला सम्मान, दूसरा वृत्ति, तीसरा बंधु बांधव और चौथा विद्या का आगमन। अगर ये चारों चीज हैं तो वासम तत्र कारयेत, अगर हैं तो हमें रहना चाहिए, और अगर नहीं हैं, क्योंकि यहाँ पे हर जगह ना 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 ऐसा प्रयोग किया गया, तो न च विद्यागमः कश्चित, अगर विद्या का अर्जन नहीं हो रहा है तो वासम तत्र न कारयेत, अर्थात वहाँ पर वास नहीं करना चाहिए, वहाँ पर निवास नहीं करना चाहिए, उस स्थान को त्याग कर किसी नए स्थान की तलाश करनी चाहिए। दूसरे श्लोक में कहा गया है, आतुरे व्यसने प्राप्ते दुर्भिक्षे शत्रु संकटे राजद्वारे श्मशाने च यस्तिष्ठति स बांधवः। इसका अन्वय इस प्रकार से है। आतुरे व्यसने दुर्भिक्षे शत्रु संकटे राजद्वारे श्मशाने च यः तिष्ठति स बांधवः भवति। अर्थात आतुरे, आतुरावस्था प्राप्त होने पर, आतुर पद का अर्थ है रोगी, अर्थात जब रोग से घिरा हुआ व्यक्ति हो ऐसी अवस्था में। दूसरा व्यसने, अर्थात व्यसन की अवस्था। यहाँ पर व्यसन पद का अर्थ है विपत्ति, अर्थात आपत्ति, किसी संकट काल में जब कष्ट सामने उपस्थित हो उस समय में। राजद्वारे श्मशाने, राज्ञः द्वारम राजद्वारम तस्मिन् राजद्वारे, अर्थात राजा के द्वार पर जब किसी सरकारी संकट ने घेरा हो ऐसी अवस्था में।
और श्मशाने, श्मशान अंतिम जो अंत्येष्टि कर्म है, अंतिम क्रिया है, उस अंतिम क्रिया के समय जो उपस्थित रहता है, हम देख रहे हैं, पहला आतुरे, व्यसने, दुर्भिक्षे, शत्रु संकटे, राजद्वारे, श्मशाने, ये छह चीजें हैं। इन छह स्थितियों को संकट माना गया है। ये छह के छह ही संकट हैं। कोई रोगी होगा तो भी वह रोग का संकट, विपत्ति है तो विपत्ति का संकट, दुर्भिक्ष है तो वह भोजन का संकट, शत्रु से शत्रोः संकटम तो शत्रु का भय है, तो शत्रोः संकट शत्रु संकट वह भय, राजा का भय और श्मशान अंत्येष्टि कर्म। इस प्रकार से देखा जाए ये जो छह स्थितियां हैं, इन छह के छह स्थान पर जो व्यक्ति सहायता करता है, जो उपस्थित रहता है, जो हमारा साथ देता है, वह बांधव, उसे ही बंधु कहा जाता है। पीछे श्लोक में भी बंधु आया था कि जिस देश में बंधुओं का वास ना हो, अपने बंधु बांधव लोग ना हो, वहां नहीं रहना चाहिए। यहाँ पर बंधु की परिभाषा दी गई कि बंधु है कौन, बांधव किसे कहते हैं। तो कहा यह तिष्ठति सबांधवः, इन छह स्थानों पर जो हमारे साथ रहता है, जो साथ निभाता है, वह बांधव माना जाता है, वही बंधु है। अगले श्लोक में कहते हैं कोतिभारः समर्थानां किं दूरं व्यवसायिनां को विदेशः सविद्यानां को प्रियः प्रियवादिनाम। इसका अन्वय इस प्रकार से है। समर्थानाम अतिभारः कः, व्यवसायिनां दूरं किम, सविद्यानां विदेशः कः, प्रियवादिनाम अप्रियः कः। यहाँ चार प्रश्न पूछे गए हैं कि अतिभारः समर्थानाम कः, जो समर्थ लोग होते हैं उनको भार नहीं होता, चाहे कार्य का भार हो या वजन का भार हो या अन्य किसी चीज का। जैसे देखें, हम थोड़ी से आग के आंच में जल जाते हैं, लेकिन सूर्य के पास कितनी गर्मी है, वो उससे कुछ नहीं प्रभाव पड़ता, वह प्रभावहीन होता है, उसे आँच नहीं लगती। इसी तरह अगर हमसे पचास किलो, सौ किलो, पाँच सौ किलो रखा जाए तो उठाने में असमर्थ हैं। लेकिन पृथ्वी कितना भार वहन कर रही है? सभी मनुष्यों का, पेड़ पौधे, पशु पक्षी, असंख्य असीमित भार। इसी तरह छोटे छोटे यंत्रों को देखें, बस है, ट्रेन है, वायुयान है, ये सब भार जिसका जितना सामर्थ्य होता है, अपने सामर्थ्य के अनुसार हर कोई भार का वहन करता है। इसी बात को कह रहे हैं, अतिभारः समर्थानाम कह, अर्थात जो समर्थ लोग हैं उनको किसी चीज का अतिभार नहीं होता। निष्कर्ष रूप से ये आता है कि समर्थ लोगों के लिए कोई चीज अतिभार नहीं होती। व्यवसायिनाम दूरम किम, अर्थात जो व्यवसायी लोग होते हैं, अर्थात उद्यमशील, श्रेष्ठ यत्नशील जो लोग होते हैं, उनके लिए कोई चीज़ दूर नहीं होती, वो कुछ भी कर सकते हैं। हम आए दिन समाचार पढ़ते रहते हैं, जैसे कोरोना काल में एक बालिका का हमने समाचार पढ़ा था कि वह अपने पिता को साइकिल में बैठा करके और दरभंगा तक लेकर के जाती है, उसके पिता अस्वस्थ थे तो। तो वह इसी का एक उदाहरण है कि व्यवसायी नाम जो यत्न करने वाले उद्यमशील लोग हैं, उनके लिए कोई चीज़ दूर नहीं होती। वो हर चीज़ को अपने यत्न के द्वारा, अपने उद्यम के द्वारा विशेष प्रयत्न करके और उसे प्राप्त कर लेते हैं, कोई चीज़ उनसे दूर नहीं होती। तीसरी पंक्ति में कहते हैं, को विदेशः सविद्यानाम विद्यया सह वर्तते सविद्यः ते सविद्याः तेषां सविद्यानाम। अर्थात जो विद्या से युक्त लोग हैं, जो ज्ञानवान लोग हैं, उनके लिए कोई चीज़ विदेश नहीं है। अर्थात हम इसको इस प्रकार समझ सकते हैं कि अगर पढ़ा लिखा कोई व्यक्ति है, चाहे वह कश्मीर की यात्रा करे या कन्याकुमारी की यात्रा करे या बंगाल जाए, चाहे गुजरात जाए अथवा दिल्ली में रहे, वो क्षेत्र की भाषा को समझता है, जानता है और हर जगह अपना व्यवहार कर सकता है। हर क्षेत्र में वह सेवाएं दे सकता है और अपने आप को उस माहौल में ढाल सकता है, उसे समस्या नहीं होगी। ठीक इससे विपरीत अगर कोई आ, समाज को नहीं समझ पा रहा है, एक किसी क्षेत्र विशेष से व्यक्ति है, छोटा बालक है या ऐसा व्यक्ति है जो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, उसे अगर आप देश के विविध किसी अन्य क्षेत्र में पहुंचाएं जहां की वह भाषा नहीं जानता, वह मार्ग के संकेतों को नहीं समझता है कि किधर जाना है, क्या खाना है, कैसे करना है, तो वह वहाँ पर परेशान हो जाएगा, वह व्यक्ति सेवा नहीं दे पाएगा। को प्रियः को अप्रियः, अर्थात प्रियवादीनां कः अप्रियः, जो प्रिय बोलने वाले लोग हैं उनके लिए कोई चीज़ अप्रिय नहीं होती, अर्थात वह हर चीज़ को सकारात्मक रूप में स्वीकार करते हैं। तो सदा प्रिय बोलने वाले जो लोग हैं उनको किसी की बातें अप्रिय नहीं लगती। अगर कोई अप्रिय बोल भी दिया तो उसको वह सकारात्मक रूप में बदल करके और व्यवहार में ले आते हैं। इस तरह हमने देखा कि ये चार चीज़ें हैं जो बुद्धिमान हैं, विद्यावान हैं, ऐसे लोगों के लिए कोई क्षेत्र विदेश नहीं होता, और जो अप्रिय कोई वाक्य प्रिय बोलने वालों के लिए अप्रिय नहीं होता। इसी तरह जो समर्थ लोग हैं उन्हें कोई चीज़ भार भार नहीं होता, और जो यत्न करने वाले उद्यमी लोग हैं उनके लिए कोई चीज़ दूर नहीं होती। यह इसका तात्पर्य है। अगला श्लोक है, काचः कांचन संसर्गाद धत्ते मारकतीं द्युतिं तथा सत्सन्निधानेन मूर्खो याति प्रवीणताम। इसका अन्वय इस प्रकार से है। कांचन संसर्गात काचः मारकतीं द्युतिं धत्ते तथा सत्सन्निधानेन मूर्खो प्रवीणताम याति। अर्थात काचः कांचन संसर्गात, काचः का अर्थ है कांच, जो शीशा होता है वो, और कांचन का अर्थ है सोना। कांच की चीज, तात्पर्य यह है कि जैसे सोने की अंगूठी है और उसमें कोई अच्छा चमकता कांच का टुकड़ा जोड़ दिया जाए, जैसा हीरे जैसा कुछ चमकता रहे, भले वह हीरा ना हो, तो भी कांचः कांचन संसर्गात, कांच के संसर्ग होने से, धत्ते मारकतीम द्युतिम, मारकतीम द्युतिम धत्ते, मारकती द्युति अर्थात मरकत मणि के समान द्युति का अर्थ है कांति को वह धारण करता है। जैसे किसी सोने की अंगूठी पर कोई चमकता हुआ कांच का टुकड़ा भी अगर नग लगा दिया जाए, कांचन संसर्गात अर्थात स्वर्ण के संयोग से, उसके संसर्ग में आ जाने के कारण महत्व को प्राप्त हो जाता है, बहुमूल्य हो जाता है और मरकत मणि के समान कांति को धारण करने वाला होता है। तथैव यहाँ पर तथा पद है जिसका अर्थ है उसी प्रकार। सताम सन्निधानम सतसन्निधानम तेन सतसन्निधानेन, अर्थात सज्जनों के साहचर्य होने से, सज्जनों का साथ पा जाने से। सतपद का अर्थ यहाँ सज्जन है। तो सज्जनों का अगर साथ हो जाए, उनका साहचर्य मिल जाए, तो मूर्खो याति प्रवीणताम, मूर्खः प्रवीणताम याति, अर्थात जो मूर्ख व्यक्ति है वह मूर्ख व्यक्ति भी प्रवीण हो जाता है, निपुण हो जाता है। अर्थात जो किसी विशेष गुण को धारण करने वाला व्यक्ति ना हो और वह अच्छे लोगों के संपर्क में आता है, अच्छे लोगों के संसर्ग में होता है, तो वह उनके गुणों को आत्मसात कर लेता है, कुछ चीज़ें अपने जीवन में धारण कर लेता है, किसी विशेष कौशल को वह धारण करता है, इसलिए वह भी प्रवीण हो जाता है। यहाँ पर मूर्ख पद का तात्पर्य जो विशेष कौशलों को नहीं जानता होगा ऐसे व्यक्ति से लेना चाहिए कि वह व्यक्ति भी किसी निपुण के संसर्ग में आ जाने से, सज्जन के संसर्ग में आ जाने से कई चीज़ों को, सद्गुणों को सीखता है और वह भी प्रवीण हो जाता है, निपुण हो जाता है। इसलिए सज्जनों का साहचर्य हमें करना चाहिए। तो इस प्रकार से हमने इन चार श्लोकों के अर्थ और अन्वय के साथ में पदच्छेद किया और अर्थ को समझा। इनके अभ्यास के लिए, अभ्यास के अंतर्गत जो पाठ के अंत में अंश दिए गए हैं उन कठिन शब्दार्थों को हम देखेंगे और इससे संबंधित जो प्रश्न हैं उन्हें अपनी टिप्पणी पुस्तिका में लिखकर हल भी करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। इनके अवशिष्ट जो श्लोक हैं उनको हम अगले क्रम में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।